हाय एवरीवन, यार VIT phase 1 का रिजल्ट अनाउंस हो चुका है यार, तो कॉन्ग्रेचुलेशंस जिसको जिसको अलॉटमेंट आ गई है। जिनको अलॉटमेंट्स नहीं आई हुई हैं उनको परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। तो यार जिसको जिसको अलॉटमेंट मिल चुकी है उनसे एक रिक्वेस्ट है कि आप अपनी कैटेगरी, जिस कैटेगरी में आपको ब्रांच अलॉट हुई है और आपको कौन सी, कितनी रैंक पे कौन सा कैंपस अलॉट हुआ है, तो प्लीज एक बार सारी चीजें कमेंट कर दीजिएगा ताकि सारी चीजें हम लोग सॉर्ट आउट कर पाए। वहां से जो कमिंग phase 2 है तो उसके लिए हम लोग और अच्छे से प्रिपेयर कर पाएंगे, because और भी बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट भी हैं जो कि phase 2 में अपीयर होने का प्लान कर रहे हैं। और यार उनके लिए यार गुड न्यूज है जिनको अभी तक अलॉटमेंट नहीं मिली हुई है। मैं बोलूंगा कि यार जिनको phase 1 में अलॉटमेंट नहीं आई है वो phase 2 में न्यू चॉइस फिलिंग के साथ पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लास्ट टाइम यार दो चीजों की कंफ्यूजन थी कि सर क्या मुझे 25 ब्रांच चॉइस फिलिंग करनी चाहिए, तो यार कहीं ना कहीं जो लोअर ब्रांच वाला कॉन्सेप्ट था या वो यहाँ पर वर्क किया हुआ है। अभी तक हमारे सारे बच्चों को जो जो कमिटमेंट किए गए थे सारी अलॉटमेंट आ चुकी है। बहुत ही जल्द यार उनके आपको इस पर रिव्यू भी मिलने वाले हैं। वन मोर इंपॉर्टेंट थिंग यार कि जिस अपनी सारी चीज कमेंट कर दीजिएगा, रैंक, कैटेगरी, किस कैटेगरी में मिला है और ब्रांच कौन सी मिली हुई है। तो अगर आपको इसके बाद भी कुछ डाउट, क्वेरीज, कंफ्यूजन है, जैसे कि I hope आज, अ, मणिपाल का भी रिजल्ट अनाउंस हो जाएगा। इन केस अगर अनाउंस होता है तो काफी लोगों का कंफ्यूजन ये था कि VIT और मणिपाल के बीच में कंफ्यूजन था, तो हम लोग उसको भी सॉर्ट आउट करेंगे, उसको भी क्लियर करेंगे। एक बार कमेंट करिए, कुछ डाउट क्वेरीज हैं तो वो मुझे कमेंट सेक्शन में करके बताइए, अदरवाइज आप मुझे ईमेल कर सकते हैं और फिर हम लोग प्लान करते हैं आपकी डाउट क्वेरीज पर कि आगे की क्या प्लानिंग रखी जाए, किस तरह से phase 2 में अपीयर हुआ जाए। तो अगर अभी तक phase 1 में अलॉटमेंट नहीं आई है तो परेशान बिल्कुल मत हो यार, phase 2 में अलॉटमेंट लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।